18 महीने का वेतन बैकलॉग होने का मतलब अब ये लोग नहीं समझ रहे हैं।
हम अपना वाइफ का मंगलसूत्र तक बेच।
हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। जैसे कि आप सब जानते हैं कि chandrayaan 3 को लॉन्च हुए कुछ दिन हो चुके हैं और सक्सेसफुली वो लैंड भी कर चुका है और काफी कुछ जानकारी इकट्ठा करके अपने देश भेज भी रहा है। और जो 56 इंच के हमारे प्रधानमंत्री हैं उसका श्रेय लेने से बिल्कुल भी पीछे नहीं हटे हैं। वहीं पर दूसरी तरफ जो chandrayaan 3 के पार्ट पुर्जे जिस जगह पे बनाए जाते हैं एच ई सी में, वहां के हजारों कर्मचारियों को 17 से 18 महीने का वेतन अभी हजारों कर्मचारियों को नहीं मिला है। तो इस बारे में आप सबको पूरी जानकारी दूंगा। और साथ ही में सऊदी अरब मक्का शहर मस्जिद हरम में एक इंडियन आदमी उम्रा करते हुए ताबीज पहना हुआ था, फिर उसे पुलिस वालों ने पकड़ लिया। उसके साथ में क्या हुआ ये जानकारी भी आज के इसी वीडियो में आप तक मैं शेयर करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। हमारे देश के प्रधानमंत्री जिनका सीना 56 इंच का है, जो कि आप सभी जानते हैं, उन्होंने chandrayaan 3 जब लॉन्च हुआ तो पीछे बिल्कुल भी नहीं हटे उसका श्रेय लेने से, जबकि वो विदेश में बैठे हुए थे, लेकिन फिर भी बार-बार लाइव आकर टीवी पर उनका वीडियो दिखाया जा रहा था। chandrayaan 3 का पूरा श्रेय हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जा सके। लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ आज तक के रिपोर्टर एच ई सी के कर्मचारियों से जब इंटरव्यू लिया गया, उनसे जांच पड़ताल की गई कि chandrayaan 3 का पार्ट पुर्जा जब यहाँ पे बनता है तो वहाँ के लोगों का क्या कहना है। एक छोटी सी वीडियो है, आप तक शेयर करता हूँ, उसके बाद बात करते हैं।
अठारह महीना तनख्वाह भी ड्यू हो गया है।
18 महीने का वेतन बैकलॉग होने का मतलब अब ये लोग नहीं समझ रहे हैं।
हम अपना वाइफ का मंगलसूत्र तक बेच।
तो जैसे कि आप सबने वीडियो में देखा कि एच ई सी ऐसा मुख्यालय है जहां पे chandrayaan 3 का पार्ट पुर्जा जो बनता है एच ई सी में बनाया जाता है और यहाँ पर हजारों इंजीनियर काम करते हैं। लेकिन यहाँ पे बताया जा रहा है 3000 से भी ज्यादा कर्मचारियों को 17 से 18 महीने का सैलरी नहीं मिला है। वो लोग मोर्चा भी निकाल चुके हैं और धरना प्रदर्शन भी कर चुके हैं, लेकिन फिर भी उनकी सुनवाई नहीं हुई है। तो ये हमारे जो प्रधानमंत्री है 56 इंच के कहलाने वाले, यहाँ पर उनका ध्यान बिल्कुल भी नहीं जा रहा है। उन्हें तो बस कामयाबी का श्रेय लेना जरूरी लगता है। इसलिए जैसे ही विदेश से वापस आए उसी क्षण isro में आकर भाषण देना शुरू कर दिया और वहां पर रोना धोना भी शुरू कर दिए। आप लोग भी कहीं ना कहीं ये वीडियो जरूर देखे होंगे कि जैसे ही हमारे प्रधानमंत्री 56 इंच के कहलाने वाले isro में आते हैं, कुछ भाषण देने के बाद में वो रोना भी शुरू कर देते हैं। तो लॉन्चिंग के समय भी उन्होंने श्रेय लेने से पीछे नहीं हटे और जब भाषण देने आए वहां पर भी इन्होंने श्रेय लेने से पीछे नहीं हटे। लेकिन जहां पर chandrayaan 3 का पार्ट पुर्जे बनाए जाते हैं, वहां पर हजारों इंजीनियर्स का वेतन रुका हुआ है और उनमें से कई लोग अपने बीवी के गहने बेच चुके हैं, मंगलसूत्र तक बेच चुके हैं और कितने लोग अपने जमीन और लोन पर भी पैसे उठाकर अपना जीवन व्यापन कर रहे हैं। तो ये सब हमारे प्रधानमंत्री को नहीं दिखाई दे रहा है। इस बारे में आप लोगों का क्या कहना, कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा और ये वीडियो ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। हो सकता है आपके शेयर करने से उन तक ये खबर, ये जानकारी पहुंच सके और उन इंजीनियर्स की मदद हो सके, क्योंकि उनका जो सैलरी है 17 से 18 महीनों का सैलरी उनका रुका हुआ है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि वो लोग कितनी परेशानी में काम कर रहे हैं और काम से पीछे भी नहीं हटे। और अगली अपडेट है सऊदी अरब मक्का शहर से मस्जिद हरम में एक इंडियन आदमी आता है उमरा करने के लिए और तवाफ करते समय आप लोग वीडियो में भी देख सकते हैं, तवाफ करते समय उस आदमी को रोक लिया जाता है क्योंकि उसके गले में ताबीज था। वो आदमी ताबीज पहनकर तवाफ कर रहा। सऊदी अरब में ये बिल्कुल भी गैर कानूनी है और यहाँ पर ताबीज, टोटका, काला टोना ये सब नहीं चलता है। तो उस बंदे से कहा गया, उस इंडियन आदमी से कहा गया कि ये ताबीज उतार दो, उसके बाद में आप उमरा कर सकते हैं। फिर इंडियन आदमी कुछ अपने भाषा में यानी हिंदी में कुछ बोलना चाहा, लेकिन जो सऊदी के नियम कानून के मुताबिक है और यहाँ के जो पुलिस वाले थे उनका कहना है कि ये ताबीज पहनना गलत है और यहाँ पर आप ताबीज पहन के तवाफ नहीं कर सकते हैं। तो उस इंडियन आदमी को ताबीज उतारना पड़ा और जब ताबीज उतार दिया उमरा करना शुरू कर दिया। तो जब भी आप उमरा करने आ रहे हैं, किसी भी देश से आप आ रहे हैं, तो आप ताबीज बिल्कुल भी पहन के मत आइएगा। वैसे ज्यादातर देखा जाता है हाथों में काला धागा पहन लेते हैं, पैरों में काला धागा पहन लेते हैं और गले में भी ताबीज लटका लेते हैं। तो उमरा करते समय इस बात का जरूर ख्याल रखिएगा कि ऐसा कुछ पहन के ना आए, वरना आपके ऊपर परेशानी आ सकती है। तो ये जानकारी कैसी लगी दोस्तों तक जरूर शेयर कर देना। और इस वीडियो को शेयर करना इसलिए जरूरी है क्योंकि हमारे देश को इतनी बड़ी कामयाबी मिली है, लेकिन जहां पर उसके पार्ट पुर्जे chandrayaan 3 के बनाए जाते थे वहां पर कामगारों को 17 से 18 महीने हो चुके हैं और उन्हें अब तक सैलरी नहीं मिली है। तो इस वीडियो को शेयर करना दोस्तों बहुत ही जरूरी है। मिलते हैं फिर किसी और नई जानकारी के साथ किसी और नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।